तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो vivo pro kabaddi league है, इसका भाई जो आज के दिन का दूसरा मैच और टूर्नामेंट का 125वां मैच खेला जाएगा, जो कि खेला जाएगा तमिल थलाइवाज वर्सेस यूपी योद्धा के बीच में। अब देखिए यूपी योद्धा ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है, तमिल थलाइवाज ये मैच जीतते ही क्वालिफाई कर जाएगी, ठीक है। ये मैच अगर हार भी जाती है तो भी इनके चांसेज रहेंगे कि ये क्वालिफाई करें, लेकिन अगर ये मैच जीतते हैं तो हंड्रेड परसेंट मतलब श्योर हो जाएंगे कि हाँ ये क्वालिफाई करने वाले हैं, ठीक है। तो मैच काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा भाई, मैच है ना यहाँ पर तमिल थलाइवाज के लिए और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और मैच बिल्कुल टक्कर का भी लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो जब से यूपी योद्धा की तरफ से सुरेंद्र गिल इंजर्ड हुए ना, तब से भाई थोड़ी सी दिक्कतें तो यूपी योद्धा को फेस करनी पड़ी है और वही दिक्कतें शायद आज यहाँ पर आपको नजर आ सकती है। और भी काफ़ी सारे रीजन है यूपी योद्धा के हारने के इस मैच में, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि भाई यहाँ पर है ना देखिए सारी दुनिया जो टीम बनाएगी ना वो बनाएगी यूपी योद्धा को जिताने के लिए, लेकिन अपन जो टीम बनाएंगे ना वो या तो बैलेंस रहेगी या स्लाइटली फेवर करेगी तमिल थलाइवाज को, ठीक है। तो इस प्रकार की टीम मैं बनाऊंगा, बाकी आपको मैं बता दूंगा कि कैसे क्या करना है क्या नहीं करना, कौन से प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे कौन से प्लेयर नहीं रहेंगे। तो वीडियो को है ना एंड तक देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको यहाँ से स्किप नहीं करना, अदरवाइज भाई लॉस आपका हो सकता है, ठीक है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैच खेला जाएगा रात को आठ बजकर तीस मिनट पर और यहाँ पर मैं आपको है ना एक बार प्लेयर्स की पोजीशन वगैरह सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। उससे पहले मेरे भाई जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया ना तो बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हो। अभी के अभी जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि बिना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किए हुए विनिंग करना ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है, ठीक है। क्योंकि देखिए जो भी मेरी फाइनल अपडेट रहती है, फाइनल टीम रहती है, साथ ही साथ कुछ जीएल की टीम वो आपको टेलीग्राम पर मिलती है। अब यहाँ पर आप देखिए यार, आप डिफरेंस देखिए विनिंग का, ठीक है। लगातार अल्ट्रा क्लीनशिप करवा रहा हूँ भाई, इससे ज़्यादा और क्या ही करवा के दूँ आपको, तो ठीक है। तो अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अब यहाँ से बात करते हैं मैच की। तो टाइमिंग रहेगी भाई आठ बजकर तीस मिनट, यानी कि अब से सिर्फ दो घंटे बचे, दो घंटे ऑलमोस्ट दो घंटे बचे, लेकिन जब आपको वीडियो मिलेगी तब दो घंटे से कम का समय बचेगा। तो जब भी आप वीडियो देखो सबसे पहले तो है ना लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि लाइक करने के मेरे भाई पैसे नहीं लग रहे। अगर वीडियो पसंद आ रही है ना, अगर नॉलेज पसंद आ रही है तो लाइक मत, मतलब लाइक किए बिना मत जाना यार, मैं थोड़ा थोड़ा उल्टा बोल देता हूँ कभी कभी, कोई नहीं चलता है, ठीक है। और टेलीग्राम आपको कैसे ज्वाइन करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी के अभी जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। तो आइए भाई अब देखते हैं प्लेयर्स की पोजीशन जो बहुत इंपॉर्टेंट है। हिमांशु यहाँ से राइट साइड से रेडिंग करते नजर आएंगे, ठीक है। इसके अलावा नरेंद्र होशियार की बात करें, नरेंद्र होशियार या नरेंद्र कंडोला जो भी बोलना चाहो, बेहतरीन रेडर। और जब से भाई नरेंद्र होशियार ने कमान संभाली ना और इनका सपोर्ट, इनको सपोर्ट मिला अजिंक्य पवार का, भाई तमिल थलाइवाज अनस्टॉपेबल टीम बन रही है, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो रखी है, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक। अब चलिए भाई यहाँ पर बात करते हैं सीधी कि को क्या, कौन से प्लेयर की क्या पोजीशन है। हिमांशु राइट साइड से रेड करेंगे, नरेंद्र कंडोला लेफ्ट से करेंगे, अजिंक्य पवार भाई लेफ्ट से रेड करेंगे। इसके अलावा अजिंक्य पवार की यार मैं एक बार आपको कुछ दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ से भाई एक बार रेडिंग में चलेंगे और यहाँ पर देखिए भाई अजिंक्य पवार लास्ट मैच मैं यही दिखा रहा था भाई आपको, 18 टच पॉइंट किसे बोलते हैं मेरे भाई, 18 टच पॉइंट, ठीक है। और इसके अलावा नरेंद्र कंडोला भी ऐसा नहीं कि नरेंद्र कंडोला फ्लॉप रहा था, उन्होंने भी अपना सुपर टेन तो कंप्लीट किया था, ठीक है। चार बोनस किए, छः टच पॉइंट निकाले, बोनस उन्होंने भी अपना सुपर टेन कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। इसके अलावा भाई यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर प्रदीप नरवाल भी लास्ट मैच में थोड़े से एवरेज रहे थे। इसके अलावा अगर यहाँ से आप देखोगे तो इनके अलावा मतलब उस ऊपर वाले मैच के अलावा भाई ऑलमोस्ट सारे मैचेज में खतरनाक परफॉर्मेंस दी है, ठीक है। और जब से इन्हें ज़्यादा रेड करने का मौका मिला है तब से तो और भी खतरनाक हो रहे हैं। तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन प्लेयर रहेंगे, इवन कैप्टनसी और वीसी के भी बहुत अच्छे दावेदार आपके लिए रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से भाई पहले मैं बात करता हूँ कि क्या कौन कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। उससे पहले एक बार भाई यहाँ से देख लेते हैं। सागर राठी, ये एक बड़ा मतलब आप मान सकते हो इशू है तमिल थलाइवाज के लिए। अगर सागर राठी फिट नहीं हुए हैं अभी तक तो अर्पित सरोहे सरोहा ही आपको यहाँ पर भाई राइट कॉर्नर संभालते दिखेंगे। और अर्पित सरोहा ने भी अभी काफ़ी इंप्रेस किया, लेकिन जो सागर करते हैं ना लगातार टैकल पे टैकल, वो काम अर्पित सरोहा नहीं कर पाए। यहाँ पूरे मैच में दो तीन टैकल बना लेते हैं, ठीक है, तो मतलब अच्छी चीज़ है। वहीं अगर बात करें साहिल गुलिया, ये भाई लेफ्ट कॉर्नर संभालते नजर आएंगे। और जब से भाई साहिल और सागर की जोड़ी चल रही थी ना, तमिल थलाइवाज अनस्टॉपेबल थी, लेकिन अब थोड़ा सा यहाँ पर ब्रेक लगा हुआ है। मोहित की बात करें तो ये लेफ्ट कवर पर आपको खेलते नजर आएंगे। इसके अलावा यहां से अगर बात करें भाई यहां पर जो यूपी योद्धा की टीम है, इनकी स्टार्टिंग सेवन की बात करें तो सुरेंद्र गिल अगर फिट हो गए तो भाई फिर यहाँ से आप मान सकते हो कि फिर मैच टक्कर का हो जाएगा, बिल्कुल काटेगा, ठीक है। काटेगा क्या, फिर तो आप यूपी योद्धा को आप बोल सकते हो कि जीत जाएगी, ठीक है, इजीली। सुरेंद्र गिल अगर कंप्लीटली फिट होकर आते हैं तो, या फिर इनकी जगह पर संदीप नरवाल खेलते नजर आएंगे, जो दोनों ही राइट साइड से रेडिंग करते हैं। संदीप डिफेंस में भी जाते हैं, ये एक अच्छी बात है। प्रदीप नरवाल टीम के मेन रेडर लेफ्ट से रेडिंग करेंगे। रोहित तोमर टीम के सेकंड मेन रेडर, अगर ऊपर संदीप नरवाल खेलते हैं तो, तो फिर Rohit Tomar second main raider है। बाकी होना पता है क्या चाहिए, एक मेन लेफ्ट रेडर रहेगा, उसके बाद जो दूसरा रेडर है ना वो राइट साइड से रेड करने वाला होना चाहिए मेन, बट यहाँ पर थोड़ा उल्टा चल रहा है, कोई नहीं। रोहित तोमर सेकंड रेडर है और संदीप नरवाल थर्ड रेडर है। अगर सुरेंद्र गिल खेलते तो प्रदीप नरवाल फर्स्ट रहेंगे, सुरेंद्र गिल सेकंड रहेंगे और रोहित तोमर थर्ड रहेंगे, ठीक है। गुरदीप की बात करें भाई लेफ्ट कवर पर खेलेगा और गजब खेल रहा है। आशु सिंह की बात करें राइट कवर पर खेलेगा, अगेन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। नितेश कुमार की बात करें राइट कॉर्नर के पर खेलेगा आज के मैच में, must pick, even C VC का भी दावेदार। वहीं अगर बात करें सुमित सांगवान की, ये लेफ्ट कॉर्नर पर खेलता नजर आएगा। अब अगर बात करें भाई प्लेयर बैटल की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहां से देखिए हिमांशु राइट साइड से रेड जरूर करेंगे, ठीक है, लेकिन भाई अगेन आपको बता दूं इनको रेड बहुत कम मिलेगी। मान सकते हो मैच की 90% रेड नरेंद्र कंडोला और अजिंक्य पवार करेंगे। तो ये दोनों भाई कहां से, ये दोनों किसके सामने जाएंगे, दोनों लेफ्ट रेडर हैं, ये जाएंगे राइट कॉर्नर पर, मेनली राइट कॉर्नर पर जाएंगे। हालांकि सुमित सांगवान भी इनको टैकल कर सकते हैं सामने से ब्लॉक करके या चैन लेके आके तो या फिर बैक होल्ड करके पीछे जाके तो वो कर सकते हैं, बट ज़्यादा चांसेस नितेश कुमार के पास रहेंगे आज टैकल करने के। इनका साथ कौन देगा, इनका साथ देंगे भाई left corner, left cover right corner का, ठीक है। तो आज गुरदीप और नितेश आपके लिए मस्ट टॉपिक रहेंगे। सुमित सांगवान को आप ट्राई करना, लेकिन आशु थोड़े से एवरेज हो सकते हैं आज। जीएल में एक आधी टीम में जरूर ट्राई करना, बट स्मॉल लीग में ट्राई नहीं करना है। और दूसरी बात सीवीसी नहीं बनाना है, जीएल में भी बहुत कम चांसेस चलेंगे। हालांकि देखिए मैच है, गेम है, प्रिडिक्शन कभी भी गलत हो सकती है, लेकिन कुछ लॉजिक होनी चाहिए प्रिडिक्शन के पीछे, तो गलत होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है। अब अगर यहाँ से बात करें भाई इनके मेन रेडर्स, तो सेम कहानी भाई इनकी रहेगी। इनके भी दोनों मेन रेडर जो मैच की 80 या 70 परसेंट, एट्टी परसेंट ही आप मान लो, 80% रेड करेंगे। और ये कहाँ पे जाएंगे, ये जाएंगे राइट कॉर्नर पर। बट बट यहाँ पर इनको फायदा है कि अर्पित सरोहा अगर खेलते हैं ना तो भाई फिर प्रदीप नरवाल को कैप्टन करना बिल्कुल लाजमी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रदीप इजीली कैप्टन हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ से सागर वापस आ जाते हैं तो फिर प्रदीप को मैं वीसी करूंगा, फिर मैं कैप्टन दूंगा नरेंद्र कंडोला को, ठीक है। हाँ, अजिंक्य पवार को आज काफ़ी सारे लोग सीवीसी लेके आएंगे, बट टीम में जरूर रखना, सीवीसी बनाने की अभी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब अगर बात करें भाई यहाँ से नीचे जो इनका राइट रेडर है जो 20% रेड करेगा संदीप नरवाल, ठीक है। ये कहाँ पे जाएगा, ये जाएगा लेफ्ट कॉर्नर पर साहिल गुलिया। तो साहिल गुलिया भी आज इंपॉर्टेंट रहेंगे। और यहाँ से भाई अगर बात करें तो मोहित को आपको ट्राई करना है, एम अभिषेक को ट्राई नहीं करना आज, बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से जो भी राइट कॉर्नर पर खेलेगा मस्ट टॉपिक है, ठीक है। अब चलिए भाई मैं टीम बनाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से सुमित सांगवान को टीम में रख लिया, ठीक है। साहिल साहिल गुलिया को अपनी टीम में रख रख लिया, यहाँ से नितेश कुमार को अपनी टीम में रख लिया, और इसके अलावा भाई यहाँ से अगर बात करें तो अर्पित सरोहा को अपनी टीम में रख लिया, ठीक है। अर्पित सरोहा ही राइट कॉर्नर पर खेल रहे हैं और अभी के लिए इन्हीं को ट्राई किया, ठीक है। आ जाते ऑलराउंडर सेक्शन में, यहाँ से गुरदीप को अपनी टीम में रख लिया, और अब भाई दिक्कत बैठ गई, अब दिक्कत बैठ जाएगी यार, सुमित के ऊपर अभी रिस्क लेना ठीक नहीं है। तो भाई देखिए फाइनल डिसीजन मैं आपको दूंगा, ठीक है, बट अभी है ना मैं यहाँ से अजिंक्य पवार के ऊपर रिस्क ले रहा हूँ। अगर आपको लेके जाना अजिंक्य पवार को तो नो डाउट कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, यहाँ से आप अर्पित सरोहा को ड्रॉप कीजिए और आ जाइए अजिंक्य पवार को ले लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट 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 अर्पित सरोहा भाई आज बहुत कमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैंने अर्पित सरोहा के ऊपर भरोसा दिखाया। कैप्टनसी नो डाउट प्रदीप के साथ जाएगी, वीसी यहाँ से नवीन होशियार के साथ जाएगी, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर यहाँ से भाई अर्पित सरोहा की जगह सागर वापिस आ जाता है ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फिर आप प्रदीप को कैप्टनसी ना दीजिएगा, ठीक है। फिर आप इन्हें बीसी बनाइएगा, कैप्टन आप दीजिएगा यहाँ से नरेंद्र कंडोला को, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और गुरदीप भाई आज के मैच में गुरदीप कमाल कर सकता है, गुरदीप बहुत शानदार खेल रहा है, ठीक है, और लगातार अच्छा कर रहा है, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शानदार है, ठीक है। तो ट्राई करिएगा और सी बी सी जी एल में एक आदमी में जरूर ट्राई कीजिएगा। स्मॉल लीग की टीम आपके सामने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल टीम है, फिर भी अगर कोई चेंजमेंट होता है, कोई अपडेट होती है तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर मैं आपको देने वाला हूँ, तो टेलीग्राम चैनल मेरे भाई जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। तो ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है, ठीक है। और अगर आप भाई यहाँ से चाहते हो कि भाई यू मुंबा के फेवर में टीम बनाएं या इसी के फेवर में हम जाएंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यहाँ से आप आशु सिंह को ले लीजिए, ये इनका फेवर हो गया, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि भाई यहाँ से आप आज जो टीम है ये तमिल थलाइवाज इनके फेवर में आप जाना चाहते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यहाँ से आप गुरदीप को आपने ट्राई कर ही रखा है, सुमित को ड्रॉप कीजिए और यहाँ से भाई अर्पित सराव को ट्राई कीजिए। देखिए लॉजिकली बात करें तो आज नितेश कुमार बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, बट अगर भाई लॉजिकली बात नहीं करें तो फिर ये इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, क्योंकि सिलेक्शन बेस में टीम बनाता नहीं हूँ, अपनी टीम बनती है भाई लॉजिक बेस। तो ये अपनी टीम है, जो भी चेंजमेंट होती है तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन मैं टेलीग्राम पर दे दूंगा और फाइनल टीम भी मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।